हलो दोस्तों वेलकम एगें टू आवर लणिंग चैनल शिक्षायंत्र शिक्षायंत्र चैनल पर आप लोगों का सभी का स्वागत है बिटा मैं आपको इस एपिसोड में पढ़ाने जा रहा हूँ टॉपिक मैटर इन आवर सराउंडिंग यह टॉपिक नाइन क्लास चैटर वन के विस्ट्री का पार्ट है आए बिटा पढ़ते हैं आज मैटर क्या होता है हमारे सराउंडिंग में हमारे आज़ पास के वातावरन में जो सब्द आपने सुना है पदार्थ मैटर यह क्या चीज होती है और इसको पहचानने के क्राइटेरिया क्या होते है हम किन सब्सक्राइब करेंगी इस साइंस को हम लोग इन्वार्मेंटल साइंस और अलाइट साइंस भी बोलते हैं जो आपको डे टो डे लाइफ के अंदर में भी चीजों को फैक्स को समझने में मदद करती है तो इसको आप इंटरस के साथ में और अपने जो प्रस्पेक्टिव इसको लेकर चल सकते हैं आईए दोस्तों पढ़ते हैं मैं आपको कुछ इहां इमेजिस दिखाऊंगा और उनकी अब्जर्विशन करने के लिए बोलूगा जैसे कि आप लोग पहले देखेंगे हमारे पास यहां मॉडियोल वन में हम लोग पढ़ेंगे इंट्रोडेक्शन के अंदर इच एन ओवरी तिंग को आप अब्जर्व करें आप धंग से देखें कि इस क्लास्रूमम के अंदर में जो भी समान है जो भी चीजें उसको आप अब्जर्व करें और आप्जर्व करने के बाद में एक list आपने तयार कर लेनी है अब आपके देखेंगे question आपके पास में आएगा do all these things have mass क्या इन सभी चीजों के पास जो आपने observe की है इस classroom के अंदर क्या इन सभी के पास mass है हम local भासा में अगर हम मैं science के technical सब को हटा कर मैं आपको local भासा में समझाने को क्या इन सब चीजों के पास में वजन है वजन चलिए आपका answer क्या होना चाहिए yes they all have mass अगर आप इस बैक को उठाते हैं अगर आप screen पर इन डिस्क को देखते हैं अगर आप water bottle को को देखेंगे आप और learning accessories को देखेंगे आप ग्रीन बोड को देखेंगे प्रोजेक्टर को देखेंगे आप किसी भी चीज़ को अगर आप आप आपने जो लिस्स बनाया है आप उस लिस्क में इन सब चीजों को observe करने के बाद में आप देखें क्या ये इस कोशन का आपको मेले का ये आल है इन सभी के बास वजन है इस बिटा यहां आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूं मैं और मैं मैं आपको समझाने के कोशच कर रहा हूं चलिए आईए अपने नेक्स कोशन पर आते हैं Do they occupy space? क्या ये सभी चीजे क्या ये सभी चीजे स्थान भी घिरती हैं क्या इन सभी चीजों के पास जब इनको हम रखते हैं तो रखने के बाद में स्थान का घिराव होता है तो अब यहाँ पर भी आंसर आपको क्या मिलेगा जो आपने लिस्ट बनाई थी लगबग लगबग आपको सभी के सिस में आंसर मिलेगा यस अप देखेंगे यह चेयर और डिस्क का जो सैट है यह आपकी जो स्टडी टेबल हो गई यह भी जगा घिरती है आप यहाँ देख रहे हैं स्क्रीन पर यह बैग यह बैग भी खुद को रखने के लिए जगा घिर रहा है आप देखेंगे जो आपने लर्निंग मिटेरियल जो बुक्स हो गए आपके जिमिट्री बॉक्स हो गए आगर आपके पास भी अलाइड एसेसरी के इंदर में वाटर करता है वो जगा घिरता है स्थान घिरता है इसका मतलब कुछ-कुछ आपको सबज में आने रगा होगा क्योंकि आप मैटर टॉपिक को नाइन क्लास में स्टार्ट करने से पहले आप सिख सेवन तेर्थ में भी पढ़कर आते हैं तो बिटा देखने में आपको क्या हैगा आगे देखते हैं अब पार्ट फ्रॉम यह एक टाइटल स्टेटमेंट है अब पार्ट फ्रॉम आल दिस तिंग्स सम्थिंग एल्स अलसो प्रजेंट इन दा क्लास रूम विच यू कैन नौट सी समझ में आ रहा है कुछ ना कुछ और भी चीज़े हैं जो इन्वाल्व हैं आपके सरॉण्डियू में आप इनको देखने ही पा रहे हो और आगे चलके आप इनको क्या नाम दे सकते हैं जो कुछ भी इस क्लास रूम में प्रजेंट है वो सब क्या है मैटर है पदार्थ है आगे सबस्ते हैं चीज़ों को देखिए लेट उस सी फ्यू और एक्जांबल्स ऑफ मैटर के कुछ और एक्जांबल्स देखते हैं यह फ्रूट इस बास्केट में तो यह बास्केट यह फ्रूट यह सभी मेटर्स के कटेगरी में आते हैं क्योंकि और यह सभी भी स्पेस को औक्यूपाई कर रहे हैं यह सभी क्या कर रहे हैं यह वातावरण में किसी भी जगह पर इंवार्मेंट में क्या करते हैं रखने पर स्थाम घेलते हैं आगे आते हैं तो हमारे पास क्या रहेगा स्क्रीन पर जो यह next image है यह image आपको दए और आपने यहां देखने है स्पेस ऑक्यूबआ और इसके पास अपना व incarceration insect आगे आते हैं, आगे देखेंगे तो roses यानि any flower आप इस में भी कह सकते हैं कि इन तीनों के पास में same property है, all the three things have mass and they gonna occupy the space. आगे आएंगे, आगे देखेंगे water droplets और आगे आए clouds, बादल और आगे आएंगे तो आपके पास में heavily bodies, उसके बाद आगे आएंगे आप इसको Tommy, puppy, dog, कुछ भी कह एकर पुकारिए, आप क्या देखेंगे, सभी के पास same property है, they all are made up of matter, they all are matters. ठीक है, सभी के सभी पदार्थ है, in short, पदार्थ क्या चीजे होती है, वो चीजे, जो क्या करें, वजन जिन के पास हो, जिन चीजों के पास में mass होगा, और दूसरा, वो रखने पर खुद को place करने पर क्या करेंगी, जगा घेरे, ये property होने के बाद में, हम एक consideration में ला सकत है, इसके अलावा कुछ और चीजे होती है, कुछ और गुण होते हैं, अगर हम उनको भी ध्यान में रखें, तो हम perfection के साथ में कह सकेंगे, कि हाँ वो चीजे mass है, तो additional properties क्या क्या है, उनको देखते हैं, यानि ये दो गुण तो याद रखने रखने, अब आगे और property कह रह volume, ठीक है, हम matter को mass के साथ से, volume के साथ से, और energy के साथ से भी classify करने की कोशिश करते हैं, तो हम लोग देखेंगे, matter क्या है, अभी तक आपने module 1 में जो पड़ा, anything that has mass, कोई भी चीज, जिसके पास क्या है, mass है, anything that has mass, mass हो क्या जी, mass के अलावा, anything that has mass, यह आपका mass, occupies space, जगह घेरे, is called matter, matter के बाद उसने एक और चीज बोड़ी है, which you can perceive through, which you can perceive through your sense, और इसको मैं दूसरी भाज़ा में बोलू, तो, can be felt by one or more of our sense, sense organs की list आपके पास है, eyes, ear, nose, tongue and skin, यह पांचो sense organs होते हैं, अगर आप, अगर आप क्या करें, matter के पास में दो property तो थी थी, mass की और space को occupy करने वाली, mass की और space को occupy करने वाली, अगर उसके बाद में, आप तीसरी additional property क्या देखेंगे, which you can perceive through your sense, यानि अगर आप किसी चीज को feel कर पा रहे हैं, अपने sense के द्वारा, इन पांचो sense में से, आप एक या एक से ज़्यादा sense के द्वारा अगर उसको feel कर पाएं, महसूस कर पाएं, यह property आपको याद रखनी हैं, और एक और property आपने याद रखनी हैं, और इसको अगर local statements में समझाने की कोशिश करूँगा, तो opposite force, किसी भी टास्क के opposite force होती है, उसको हम resistance बोल देते हैं, अब matter के अंदर चार property आपने याद रखनी हैं, वो properties क्या क्या हैं, matter पदार्थ क्या होता है, जो जिसके पास वजन हो, रखने पर जगा घेरे, और किसी भी एक sense या एक sense से ज़्यादा के द्वारा वो feel किया जाए, और वो offer करे some resistance, वो प्रतिरोध को पैदा करे, प्रतिरोध को उत्पन करे, ठीक है ना? वो एक resistance भी create कर रहा हूँ, चलिए मैं आपको example देता हूँ, और चीजों को समझते हैं, यहाँ आप example के साथ में, हम जैसे की air के बारे में देखें, तो air have mass, air के बास बजन होता है, कैसे आप balloon को जब फुलाते हैं, sorry, जब आप नॉर्मल हमने गरों में देखा है, हम gas cylinder को ज देते हैं, तो बढ़ने के बाद है filled cylinder, तो दोने का बजन अलग अलग होता है, एप्रॉक्सिमेट 14 किलो के आसपास में खाली cylinder का बजन होता है, और जब बढ़ा हुआ लेते हैं, तो ऐसा करके कुछ लॉजिक होता है, तो यहाँ से आपको clear हो गया के air जो है, हम उसको तो त पास मास है, दूसरा आप देखते हैं, जब आप air को बलून में भड़ते हैं, तो बलून क्या करता है, अपना space बढ़ा करता है, फूल था है, और यहाँ अपना size क्या क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है, इससे क्या पता लगा आपको, कि air occupy some space also, air के बास मास भी हो गया, air ने एर कर्णिशनर वाली एसी फोड़ी यह तहीं होती इसको अपने सकिंड वाले सेंस्स के साथ में फील करते हैं या फिर गर्मियों में आप जब वार्मर चलाते आप आप जू वार्मर वह भी क्या करता है आपको गर्म हभावा फील करवाता है इंट मेंस एर के पास तान ऑगर कि हम उसको फील कर सकते हैं, उसके पास मास होता है, और वो क्या करता है, प्रतिरोध भी पैदा करता है, यह मैंने आपको बता है, तो फील किया जा सकता है, मास भी है, जगा भी गिरता है, अब प्रतिरोध कैसे पैदा करता है, उत्पन करता है, उसका भी एक जामपल आपके आपने अगर कभी इस डारेक्शन से आपको जाना इस ट्रैक पे है आप यहां साइगल करते हुए आप इस डारेक्शन में मूव कर रहे है और सामने से हवा इस तरह रही है तो आपको बहुत डिफिकल्टी फेस करने को बिलती है आप साइकल के बाद छोड़िए अगर कभी कुछ ठीक थांसा तुफान वगरा भी आया है आंधी वगरा भी आया और अगर आप उस टाइम ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो जिस डारेक्शन में आप जा रहे हैं अगर उसकी उल्टी दिशा में अगर वहां से कुछ चीज़े आत रेजिस्टेंस भी ऑफर कर दिया और फील भी कर लिया इट मिंस एयर क्या है एक मैटर है बटा अब आप इन प्रॉपपटिस के बिश्चिस में मैटर की क्या करेंगे लिस्ट बनाएंगे अगर आपको कुछ डाउट सेक्शन में आप डाउट डाल सकते हैं कि सर यह चीज म आप उनको देख पा रहे हैं या नहीं कभी ऐसा होता है प्रॉपटिस होती है पर उन्हें देख नहीं पाते हैं आपके पास एक्जाम मस्मी होते हैं सोचने के लिए तो मैटर को लिस्क करेंगे तब तक के लिए कीप ट्रेक्टिसिंग कीप लर्निंग मैं मॉडूल